हेलो गाइज आज की इस वीडियो में आप सबका स्वागत है तो आज हम बात करेंगे इसरो के बारे में इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाइजेशन जिसे हिंदी में भारतिया अंतरिक्ष अनुसाधन संगठन भी कहते हैं इसरो का हैट क्वैटर बिंगलूरू में है तो चलिए जानते हैं इसरो से रिरिटेट कुछ ऐसे बातें जिनें सुनकर आप कहेंगे प्राउट टू बियान इंडियन क्या आपको पता है इसरो ने देशी वर्जिन में अपना खुद का गूगल अर्थ बनाया है इसका नाम भूवन अप्लिकेशन है इस अप्लि 104 साटलेट अपने PSLV यानि पोलर साटलेट लांच वहिकल से एक बार ही में लांच करके दुनिया में एक रिकॉर्ड बना लिया था इसरो के लो बजिट्स यानि कम दाम और जायदा काम अरे यही बात तो इंडियन्स को दुनिया से अलग करती है क्या आपको पता है नासा जितना आमाउंट एक साल के Space Mission में करता है उससे कहीं कम अमाउंट में drained 40 साल के Space Mission कर लिया बेस्ट इओमपल मार्स Mission जितना आमाउंट एक Space Movie Gravity बनाने में लگा था उससे कहीं कम अमाउंट में इसरों ने real वाला Space Mission कर लिया तो चलिए अपने आज का टापिक पर बात करते हैं क इसरो फ्यूचर में कौन कौन से स्पेश मिशन करने की प्लानिंग कर रहा है तो पहला है अदित यलवन इसरो 2020 में यानि इसी साल में एक मिशन करने वाला है इस मिशन में एक प्रोब जिसका नाम अदित यलवन है उसको सन के करीब भेच कर सोलार क्रोनोग्रफी यानि करोना के बारे में स्टडी करेंगे एक मिनिट यह कोई ये वाला करोना नहीं हम इस वाले करोना की बात कर रहे हैं तो दूसरा है शुक्रयान वन इस रो एक और आर्बिटर मिशन के बारे में सोच रहा है जिसका नाम शुक्रयान जो वीनस पर होगा और ये मिशन 2003 इसमें करेंगे तो तीसरा है मंगल यान 2 यानि के हम फिर से मिशन मंगल करेंगे ये मिशन 2024 में होगा जिसका वजन पहले वाले से 7 टेम जादा होगा और इसका और्बिट भी छोटा होगा यानि के मिशन मंगल का टुपल वो वर्जिन होगा तो चौथा है चंद्रयान 3 चंद्रयान 2 का अफसुस तो हम सबको है लेकिन इस तरो हार मानने वाला में से नहीं है वो कहते हैं न विक्ट्री बिलाक्स टुदोस इसी लिए इंडिया फिर से चंद पे जाएगा और इस मिशन में इंशालला जुरूर कामियाब होगा तो चलिए बात करते हैं इसरो के सबसे अनोखे मिशन की यानि गगन यान मिशन ये मिशन 2021 और 2022 में होगा ये इंडिया का पहला स्पेस मिशन होगा जिसमें आस्ट्रोनाट्स को मंगल यानी मार्स पर भेजा जाएगा इस मिशन के बाद इसरो दुनिया में अपनी अलग ही पहचान बना लेगा इस मिशन की पूरी लागत है दस हजार कडोड रुपए तो आप सबको इंफॉर्मेशन कैसी लगी हमें कमेंट्स में बताए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें